ये अपनी पार्ट फाइव वीडियो है अपने स्कल बोन के ऊपर, जिसके अंदर अपन आज बात करने वाले हैं इसके पूरे norma basalis के ऊपर। और ये जो norma basalis है मेनली इसके अंदर आपको वाइवा में फोरामैन ही पूछते हैं, तो डायरेक्ट मैंने आपको सारे इसके फोरामैन का एक चार्ट बना दिया है और ये पूरा चार्ट आप मेरे INSTAGRAM आईडी पे जाके डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। तो सबसे पहले मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, जब अपने अपने स्कल बोन को ऐसे नीचे की तरफ से देखते हैं ना इंफीरियर से, तो ये जब पूरा व्यू आ रहा है इसी को अपन बोलते हैं norma basalis. मतलब norma basalis क्या है, जब अपन स्कल बोन को ऐसे नीचे की तरफ से देखेंगे ना इंफीरियर से, तो इस पूरे व्यू को अपन बोलते हैं norma basalis. तो इस पूरे norma basalis को जो है टोटल अपन तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। आपको बगल में पिक भी दिख रही होगी, आप इस पिक के थ्रू आप समझना। टोटल इसके होते हैं तीन पार्ट, एक इंटीरियर पार्ट, फिर एक मिडल पार्ट, फिर एक पोस्टीरियर पार्ट। तो यहाँ पे होता क्या है, ये जो सबसे बड़ा जो फोरामैन है आप उसको याद कर लो, अगर आपको नहीं पता तो इसे अपन बोलते हैं फोरामैन मैग्नम। तो अपने स्कल बोन में नीचे की तरफ सबसे बड़ा एक फोरामैन रहता है, उसे अपन बोलते हैं फोरामैन मैग्नम। तो इस फोरामैन मैग्नम के इंटीरियर वाले साइड से अपन इस तरीके से एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करते हैं। तो आपके बगल की पिक में भी दिखाई दे रहा होगा इमेजिनरी लाइन। तो इस इमेजिनरी लाइन के पीछे वाला पार्ट जितना भी अपना norma basalis में आ रहा है ना, तो उसको अपन बोलते हैं इसका पोस्टीरियर वाला पार्ट। देन सिमिलरली आपको इसके इंटीरियर में ये क्लियरली दिख पा रहा होगा, ये कौन सी बोन है, ये है अपनी मैक्सिला बोन। तो ये जो दो मैक्सिला बोन है ये एक्चुअली में यहाँ भी आ रही हैं, तो ये दोनों अपनी होती है मैक्सिला बोन। और इस मैक्सिला बोन के नीचे ये जो बोन है ना, ये एक्चुअली में अपनी है पैलेटाइन बोन। आपको बगल में एक पिक भी दिखाई दे रही होगी, तो क्लियरली आपको समझ में आ रहा होगा कि इसका ये वाला पोर्शन, इसे अपन बोलते हैं पैलेटाइन बोन, और उसके जस्ट आगे अपना ये है पूरी मैक्सिला बोन। तो यहाँ पे सिमिलरली जब अपन अपने इस पैलेटाइन बोन के पीछे की तरफ से इस तरीके से एक लाइन जब ड्रॉ करते हैं ना, इमेजिनरी लाइन, तो उसके आगे वाला पार्ट अपना पूरा इसका हो जाता है इंटीरियर पार्ट। तो टोटल यहाँ पे तीन पार्ट हो रहे हैं इसके norma basalis के, इसका एक इंटीरियर पार्ट, देन इसका इंटीरियर और पोस्टीरियर के बीच में इसका एक मिडल पार्ट, देन इस लाइन ड्रॉ जो मैंने की है इमेजिनरी लाइन, उसके पीछे ये जो पार्ट है इसका है पोस्टीरियर पार्ट। तो टोटल अपन अपने norma basalis को तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। अब अपन देखते हैं इसका फोरामेन। तो सबसे पहले यहाँ पे है इनसाइसिव फोरामेन। तो मैं आपको इंसाइसिव फोरामेन अगर दिखाऊं तो आपको क्लियरली दिख पा रहा होगा अपने स्कल बोन में आगे की तरफ ये जो आपको एक फोरामेन दिख रहा है ना, एक्चुअली में ये जो मेरा बोन का सेट है ये थोड़ा सा टूट चुका है, इतना बड़ा नहीं होता है फोरामेन। आपको साइड के पिक में दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे इंटीरियर में एक छोटा सा फोरामेन होता है, उसे ही अपन बोलते हैं इंसाइसिव फोरामेन। और आपको इसके कंटेंट याद होना चाहिए कि इसमें क्या पास करता है। तो टोटल यहाँ पे जो है अपना ग्रेटर पैलेटाइन वेसल और नेजो पैलेटाइन नर्व जो है ये पास करती है। उसके बाद इसमें दूसरा फोरामेन है, उसे अपन बोलते हैं ग्रेटर पैलेटाइन फोरामेन।
अगर आप यहाँ पे देख पा रहे हो, आपको यहाँ पे एक फोरामेन दिख रहा होगा। मैं अगर फिर से दिखाऊं आपको, ये देखिए, तो ये जो फोरामेन है इसे अपन बोलते हैं ग्रेटर पैलेटाइन फोरामेन। और जैसा इसका नाम है वैसे यहाँ से चीजें भी पास होती हैं, ग्रेटर पैलेटाइन नर्व और यहाँ पे ग्रेटर पैलेटाइन वेसल जो है यहाँ से पास होती हैं। और इसी ग्रेटर पैलेटाइन फोरामेन के जस्ट पीछे अपना एक और फोरामेन है, वो है अपना लेसर पैलेटाइन फोरामेन। ये देखिए आप, मैं जूम करके दिखाऊं तो ये है लेसर पैलेटाइन फोरामेन। और यहाँ से अपना क्या पास हो रहा है, यहाँ से अपना middle and posterior palatine nerve जो है पास होती है। तो यहाँ पे इंटीरियर में सबसे पहले था इंसाइसिव फोरामेन, देन ग्रेटर और लेसर पैलेटाइन फोरामेन। उसके बाद अब अपन देखते हैं इसके मिडल वाले पार्ट में कौन कौन से फोरामेन प्रेजेंट आ रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे अपना प्रेजेंट है एक फोरामेन ओवल। तो मैं अगर आपको यहाँ पे दिखाऊं, ये आप देखिए, ये जो सबसे बड़ा एक जो फोरामेन है ना यहाँ पे, इसे अपन बोलते हैं फोरामेन ओवल। अगर मैं आपको इसको इसे इंटीरियर में दिखाऊं, एक्चुअली में ये जो स्कल बोन का ये जो पार्ट है ना, इसे अपन बोलते हैं इसका इंफीरियर वाला पार्ट। इसके ऊपर भी मैं डिटेल वीडियो आपको बना दूंगा। तो ये जो फोरामेन है इसी को अपन बोलते हैं फोरामेन ओवल। मैं फिर से अगर आपको इसको पीछे से दिखाऊं तो ये आप देखिए, तो ये है इसका फोरामेन ओवल। और ये फोरामेन ओवल्स में क्या क्या चीज़ें पास करती हैं, आप जिंगल बना सकते हो यहाँ पे मेल की एम ए एल ई, तो यहाँ से एम से है मिडल, यहाँ से एम से है mandibular nerve, then accessory middle meningeal artery, lesser petrosal nerve और इमेजिनरी वेन्स। तो मेनली आपको वाइवा में जो है इस तरीके से वो क्या करेंगे, आपको एक रॉड यहाँ पे लगा देंगे और पूछेंगे कि ये कौन सा स्ट्रक्चर है, तो आपको बोलना है कि ये फोरामेन ओवल है। देन इस फोरामेन ओवल के जस्ट पीछे की तरफ अपना रहता है फोरामेन स्पाइनोसम, और उसके जस्ट आगे की तरफ अपना प्रेजेंट है फोरामेन रोटेंडम। तो आपको ना इसी तरीके से याद करना है कि सबसे बड़ा जो फोरामेन है वो है अपना फोरामेन ओवल, और उसके पीछे अपना है फोरामेन स्पाइनोसम, और उसके आगे अपना है ये फोरामेन रोटेंडम। तो सबसे पहले अपन बात करें कि फोरामेन रोटेंडम में क्या क्या पास कर रहे हैं स्ट्रक्चर, तो यहाँ पे मैक्सिलरी नर्व और इमेजिनरी वेन पास करती हैं। देन फोरामेन स्पाइनोसम भी आपको वाइवा में पूछते हैं, मेनली वाइवा में फोरामेन ओवल और फोरामेन स्पाइनोसम ही पूछते हैं। तो यहाँ पे फोरामेन स्पाइनोसम में middle meningeal artery, middle meningeal vein और नर्व स्पाइनस जो है पास करती हैं। तो टोटल ये स्ट्रक्चर जो है इधर पास कर रहे हैं। फिर मैं आपको बताऊं, ये अपन ने तीन फोरामेन देखे लाइन से। उसके बाद यहाँ पे देखिए साइड में ये जो फोरामेन है ना, अब मैं आपको अगर ऐसे भी दिखाऊं, ये आपको क्लियरली दिख रहा होगा, ये जो स्ट्रक्चर है ये आप जानते हो, ये है अपना शैला टर्शिका।
अगर इसके बारे में आपको नहीं पता तो उसके ऊपर भी डिटेल वीडियो में बना दूंगा, तब आपको दिखेगा। तो सेला टर्शिका के साइड में ये जो फोरामेन है ना, इसे अपन बोलते हैं फोरामेन लेसरम, ये वाला। तो यहाँ फोरामेन लेसरम से जो है अपना जो एक्सेसरी फेरेंजियल आर्टरी होती है ना, उसकी मेनिंजियल ब्रांच पास करेगी, इमेजिनरी वेन पास करेगी, इंटरनल कैरोटिड आर्टरी पास करेगी और अपनी ग्रेटर पेट्रोजल नर्व जो है पास करेगी। फिर अपन बात करते हैं अपने कैरोटिड कैनाल के ऊपर। तो जस्ट अपना है फोरामेन लेसरम के साइड में ये जो कैनाल आपको दिख रही है ना, इसे अपन बोलते हैं कैरोटिड कैनाल। तो ये जो है ये है अपनी कैरोटिड कैनाल। और इस कैरोटिड कैनाल से क्या पास करता है, यहाँ से अपना इंटरनल कैरोटिड आर्टरी और उसी की वेन और अपनी इमेजिनरी वेन जो है ये पास करती है। फिर अपना ये है जुगुलर फोरामेन। तो ये जो कैरोटिड कैनाल था ना, उसके जस्ट पीछे की तरफ ये जो पूरा फोरामेन है ना, मैं अगर आपको फिर से दिखाऊं, ये अपना था कैरोटिड कैनाल और उसके जस्ट पीछे की तरफ ये वाला फोरामेन, ये जो पूरा फोरामेन है इसे अपन बोलते हैं जुगुलर फोरामेन। तो ये है अपना पूरा जुगुलर फोरामेन। और जुगुलर फोरामेन से क्या पास होता है टोटल, आप इसके ज़्यादा डिटेल में मत जाना, बगल में आपको पिक भी दिखाई दे रही होगी ऊपर की तरफ। तो टोटल इसके तीन पार्ट होते हैं, interior, middle and posterior part. आपको सिर्फ ये याद होना चाहिए कि अपने जुगुलर फोरामेन के इंटीरियर पार्ट से अपना पास होता है इंफीरियर पेट्रोजल साइनस, इसके मिडिल वाले पार्ट से आपका पास होगा नाइन, टेंथ और इलेवेंथ क्रेनियल नर्व्स, और इसके पोस्टीरियर वाले पार्ट से अपना पास होगा सिग्मोइड साइनस। तो आप डायरेक्ट बस ये याद कर लो कि जुगुलर फोरामेन में इतने स्ट्रक्चर जो है पास होते हैं। देन फिर अपन इसके और फोरामेन देखते हैं आगे की तरफ। तो यहाँ पे अपना एक है स्टाइलोमास्टॉइड फोरामेन। और मैं जानता हूँ यहाँ पे थोड़े ज़्यादा फोरामेन हो रहे हैं, बट सारे फोरामेन आपको याद होना चाहिए। मैं मेन फोरामेन आपको बता भी रहा हूँ कौन कौन से मेनली वाइवा में पूछते हैं। उसके अलावा आपको बस ये पता होना चाहिए कि कौन सा फोरामेन किसको बोलते हैं और कौन से क्या इसमें स्ट्रक्चर पास हैं। मैं था आपका स्टाइलोमास्टॉइड फोरामेन पे। तो आपको यहाँ पे अपने स्कल बोन में आपको ये एक प्रोसेस दिख रही होगी, इसे अपन बोलते हैं मास्टॉइड प्रोसेस। और इस मास्टॉइड प्रोसेस के जस्ट आगे ये जो प्रोसेस है इसको अपन बोलते हैं स्टाइलॉइड प्रोसेस। और इस मास्टॉइड प्रोसेस और स्टाइलॉइड प्रोसेस के बीच में आपको एक फोरामेन दिखाई दे रहा होगा, उसका नाम है स्टाइलोमास्टॉइड फोरामेन। और स्टाइलोमास्टॉइड फोरामेन से क्या स्ट्रक्चर पास कर रहा है, यहाँ पे आपका सेवेंथ क्रेनियल नर्व और स्टाइलोमास्टॉइड आर्टरी जो है वो पास करती है। उसके बाद अपन फोरामेन मैग्नम देखने से पहले एक लास्ट फोरामेन और देख लेते हैं, वो है अपना हाइपोग्लोसल कैनाल। तो जो हाइपोग्लोसल कैनाल जो है, ये जो ये, ये जो बड़ा सा जो फोरामेन है ना, उसे अपन बोलते हैं फोरामेन मैग्नम। और उसके जस्ट फोरामेन मैग्नम के जस्ट यहाँ पे आपको ये एक कैनाल दिख रही होगी, ये देखिए, ये मैंने यहाँ से लेकर यहाँ तक भी निकल रही है। अगर मैं आपको इधर से दिखाऊं तो आपको और क्लियर दिखेगा। तो इसे अपन बोलते हैं हाइपोग्लोसल कैनाल। और हाइपोग्लोसल कैनाल से क्या स्ट्रक्चर पास होते हैं, यहाँ से आपकी ट्वेल्थ क्रेनियल नर्व और meningeal branch of ascending pharyngeal artery जो है पास करती हैं। और मेरे फर्स्ट ईयर के वाइवा क्वेश्चन में और एग्जामिनर ने मुझे इस तरीके से यही स्पॉट करा था कि ये क्या है, तो मैंने उन्हें बता दिया था कि यह है अपना हाइपोग्लोसल कैनाल। तो इस तरीके से आपसे वो स्पॉटिंग में पूछ सकते हैं। देन फिर अपन लास्ट पार्ट देखते हैं, वो है इसका फोरामेन मैग्नम। इसकी सबसे बड़ा फोरामेन वो है फोरामेन मैग्नम, और साइड में आपको पिक भी दिख रहा होगा फोरामेन मैग्नम का। तो टोटल इसके दो पार्ट होते हैं, इंटीरियर कंपार्टमेंट और पोस्टीरियर कंपार्टमेंट। तो इसके इंटीरियर कंपार्टमेंट में टोटल रहती हैं तीन चीजें, एक apical ligament of dens, then upper part of cruciform ligament of atlas और अपना मेम्ब्रेनस टेक्टोरिया। तो टोटल इसमें तीन पार्ट हैं। देन इसके पोस्टीरियर वाले पार्ट में जो है मेन चीजें रहती हैं। आपको पता है क्या होता क्या है, ये जो फोरामेन मैग्नम जो है वहां से अपना स्पाइनल कॉर्ड जो है अपना नीचे की तरफ निकलता है। तो स्पाइनल कॉर्ड अपना कैसे निकलता है, अपना सबसे पहले बनता है ब्रेन स्टेम, ब्रेन स्टेम में आगे अपना कंटिन्यू होता है स्पाइनल कॉर्ड में। तो ब्रेन स्टेम का लास्ट पार्ट अपना मेड्यूला, तो टोटल इसमें अपना सबसे पहले रहेगा अपना मेड्यूला। देन मेड्यूला के बाद अपने स्पाइनल कॉर्ड की आर्टरीज। तो टोटल स्पाइनल कॉर्ड की आर्टरी सप्लाई पे मैं पूरी वीडियो बना चुका हूँ, आप मेरे हेड एंड नेक या फिर न्यूरो एनाटॉमी की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। तो आपको पता है टोटल अपनी तीन आर्टरी जो है स्पाइनल कॉर्ड को सप्लाई करती हैं, एक इंटीरियर स्पाइनल आर्टरी और दो पोस्टीरियर स्पाइनल आर्टरी। तो ये तीनों आर्टरी जो है यहीं से पास होती हैं फोरामेन मैग्नम से। उसके अलावा दो वर्टिब्रल आर्टरी भी यहीं से पास होगी, अपना सिंपैथेटिक नर्व का प्लेक्सिस भी पास होगा, और अपनी स्पाइनल रूट जो होती है अपनी दोनों एक्सेसरी नर्व की वो भी यहाँ से पास होती हैं। तो टोटल आपको फोरामेन मैग्नम जो है इसके कंटेंट वो पूछ सकते हैं। तो अगर आप एग्जामिनर को इस तरीके से इंटीरियर और पोस्टीरियर कंपार्टमेंट में बताओगे तो ज़्यादा अच्छे आपको मार्क्स मिल सकते हैं। तो ये जो था ये, ये है अपना norma basalis, और norma basalis जो है ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है, बट मैंने आपको बहुत आसानी से सारी चीज़ें बता दी। अब अपन इसका देखने वाले हैं इसका इंफीरियर पार्ट के अपना स्कल बोन के अंदर की तरफ क्या होता है, और उसके ऊपर की जो वीडियो है वो आपको लिंक आई बटन में मिल जाएगा। तो thanks for watching and keep learning.